नमस्कार, आज हम शब्द विचार देखेंगे शब्द विचार को मराठी में शब्दांचा जाती और अंग्रेजी में पार्ट्स ओप स्पीच या वर्ड क्लासेज भी कहते हैं अक्षरों के सार्थक गठन को शब्द कहते हैं अर्थात जब एक या एक से अधिक अक्षरों का सयोजन किसी विशेश अर्थ को इंगित करता है तो उसे शब्द कहा जाता है शब्द एक निश्चित अर्थ को ग्रहन कर लेता है जैसे कमल इस कमल शब्द से हम ही यह समझते हैं कि यह एक फूल का नाम है यदि हम इस शब्द के अक्षरों को अलग-अलग रखे जैसे क, म, ल तो यहाँ पे एक-एक अक्षर का कमल शब्द से कोई सम्मंद नहीं है दूसरा उदारन नयन, नयन का अर्थ हमें पता है कि नयन मतलब आख होते हैं इसमें न, य, न, इन शब्दों का नयन शब्द से भी कोई सम्मंद नहीं है लेकिन जब कमल नयन ये शब्द बन जाते हैं तो एक अर्थ ग्रहन कर लेते हैं जैसे कमल ये फूल का नाम है ये हमें समझ में आता है नयन आख को बोलते हैं ये हमें समझ में आता है आगे देखते हैं हिंदी शब्दावली का वर्गी करण अनेक अधारों पर किया जाता है जैसे कि विकास के अधार पर, अर्थ के अधार पर, उसके उत्पत्ती के अधार पर, उसके रूप के अधार पर प्रयोग की दुष्टी से शब्द दो प्रकार के हैं विकारी और ओविकारी विकारी शब्द की परिवाशा देखते हैं विकारी शब्द वे कहलाते हैं जो कारव, लिंग, वचन, पुरूश और काल के अनुसार रुपांतरित हो जाते हैं याने उनमें बदलाव हो जाता है परिवर्थेशिल होते हैं वो विकारी शब्द के चार प्रकार है सग्या, सर्वना, विशेशन और क्रिया और विकारी शब्द और विकारी शब्द वे कहलाते है जो सदैव एक रूप में रहते है और कारप, लिंग, वचन, पुरूष वो काल के कारण रुपांतरित नहीं होते याने उनमें परिवर्थन नहीं होता इसे ओविकाली शब्द कहते हैं ओविकाली शब्द के भी चार प्रकार हैं क्रियाविशेशन, समंद बोधक, समुच्चय बोधक, विसमयदी बोधक इन मुख्य भागों के अतरिक्त भी अर्थों को भी मूल रूप से अन्य खंडों में भी विभाजित किया जा सकता है जैसे एकार्थी, बोवर्थी, समनार्थी, बिलोमार्थी, ध्वणी प्रधान, युगमत था अन्या अगले विडियो में हम विकारी और अविकारी शब्दों को एक एक करके विस्तार से समझेंगे तब तक के लिए धन्यवाद